पूरी पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा का आरोप, हरियाणा में सैंतीस पॉइंट चार प्रतिशत तक पहुँची बेरोजगारी, भाजपा ने नकारा। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने नए साल में भाजपा जजपा गठबंधन की सरकार पर हमला बोला। हुड्डा ने कहा कि महीना बदलता है, साल बदलता है, कैलेंडर बदलता है, लेकिन बीजेपी जेजेपी सरकार का रिकॉर्ड नहीं बदलता। यह सरकार हरियाणा को बेरोजगारी के मामले में हमेशा पहले पायदान पर लाकर खड़ा कर देती है। हुड्डा ने बेरोजगारी पर centre for centre for monitoring Indian economy के ताज़ा आंकड़ों के हवाले से कहा कि एक बार फिर हरियाणा ने देश में सबसे ज़्यादा सैंतीस प्रतिशत बेरोजगारी का आंकड़ा छुआ है। यह राष्ट्रीय औसत से साढ़े चार गुना ज़्यादा है। भाजपा ने इन आंकड़ों को नकार दिया है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने चंडीगढ़ में एक बयान में कहा कि पिछले महीने हरियाणा में तीस प्रतिशत बेरोजगारी थी। हरियाणा हर बार बेरोजगारी के मामले में अपना रिकॉर्ड तोड़ता है। हुड्डा ने कहा कि सरकारी विभागों में लगभग दो लाख पद खाली पड़े हैं। इन पर पक्की भर्ती करने के बजाय सरकार कौशल रोजगार निगम के जरिए ठेका प्रथा की को बढ़ावा दे रही है। लगातार सरकारी विभागों और पदों को ख़त्म किया जा रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री ने हिसार दूरदर्शन केंद्र को बंद करने का विरोध करते हुए कहा, दर्जनों कर्मचारियों कर्मचारी बेरोजगार हो जाएंगे और करोड़ों रुपए का इंफ्रास्ट्रक्चर बेकार हो जाएगा। साथ ही दूरदर्शन से जुड़े हरियाणवी कलाकार और अन्य विशेषज्ञ अपनी कला व विशेषज्ञता लोगों तक नहीं पहुंचा पाएंगे। सरकार को चैनल बंद करने या इसे शिफ्ट करने का फैसला वापस लेना चाहिए। हुड्डा ने कहा कि परिवार पहचान पत्र को हथियार बनाकर लगातार बुजुर्गों की पेंशन और गरीब परिवारों के राशन कार्ड काटे जा रहे हैं। अब तक सरकार लगभग पाँच लाख बुजुर्गों की पेंशन और दस लाख bpl परिवारों के पीले राशन कार्ड पर कैंची चला चुकी है। ज़रूरतमंद परिवारों को योजनाओं के साथ लाभ से वंचित किया जा रहा है। सरकार को गरीब और ज़रूरतमंदों का दर्द दिखाई नहीं दे रहा है।